हेलो बच्चों, तो आज हम मिनी कैप्सूल सीरीज के अंदर बात करने वाले हैं एक महत्वपूर्ण टॉपिक हीलियम नियॉन लेजर की। इससे पहले हमने जो आपके सिलेबस में दूसरे टाइप का लेजर दिया हुआ है रूबी लेजर, जिसको आप पल्स लेजर भी बोलते हैं, जिसको आप पिंक लेजर भी बोल सकते हैं, जिसको आप सॉलिड स्टेट लेजर भी बोल सकते हैं, उसके बारे में हमने डिस्कस कर लिया है। आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं जो दूसरे टाइप का लेजर आपके सिलेबस में गिवन है वो है हीलियम नियॉन लेजर। इसको आप Gas laser भी बोल सकते हैं, इसको आप कंटिन्यूअस वेव लेजर भी बोल सकते हैं, यानी कि यहाँ पर जो आपको Laser beam मिलेगा वो कंटिन्यूअसली मिलेगा। वहां पर क्या हो रहा था रूबी लेजर में, वहां पर पल्स्ड की फॉर्म में मिलता था, मतलब Laser beam मिला और बंद हो गया, मिला और बंद हो गया। लेकिन हीलियम नियॉन लेजर में क्या होगा, कंटिन्यूअसली आपको Laser beam देखने को मिल जाएगा। तो कंटिन्यूअस वेव लेजर पूछ ले, Gas laser पूछ ले या हीलियम नियॉन लेजर के नाम से पूछ ले, आपको यही एक्सप्लेन करना है। तो यहां पर भी हम आज जो यहां पर डिस्कस करेंगे इसको, वो उसी तरीके से डिस्कस करेंगे जैसे हमने रूबी लेजर को डिस्कस किया था। अगर आपने रूबी लेजर का वीडियो नहीं देखा है तो आप जाइए प्लेलिस्ट में या फिर आप वीडियोस में जाइए, वहां पर आपको टॉपिक मिल जाएगा। यहां पर हम सबसे पहले कंस्ट्रक्शन की बात करेंगे, फिर आगे इसकी वर्किंग की बात करेंगे। तो कंस्ट्रक्शन में अगर हम देख लें तो वही सारी चीजें यहां पर रहने वाली हैं, बस वहां पर जो रूबी लेजर में आपने यूज किया था कूलिंग सिस्टम, वो यहां पर आप यूज नहीं करेंगे, क्योंकि यहां पर जो आप एक्सटर्नल सप्लाई प्रोवाइड करा रहे हैं अपने लेजर को, जिससे कि आप पंपिंग प्रोसेस बोलते हैं, उसमें आपकी जो एनर्जी है वो लॉस्ट नहीं होगी, यानी कि वो हीटअप नहीं करेगी आपके सेटअप को, इसलिए यहां पर कूलिंग सिस्टम की नीड नहीं होगी। अदरवाइज अगर मैं बात करूं यहां पर, तो सबसे पहले आपको देखने को मिल रहा होगा हीलियम नियॉन गैस मिक्सचर, ठीक है, यानी कि यहां पर हीलियम और नियॉन गैस का मिक्सचर आप यहां पर रखते हैं और इसी को आप एक्से बोल सकते हैं कि ये एक्टिव मीडियम है, है ना। तो अगर मैं इसको नाम दूं यहां पर, तो ये जो है, ये एक सेकेंड, इसकी वेट थोड़ा बड़ी हो रही है, हम इसको कम कर लेते हैं, ठीक है। चलिए अब मैं बात करूं तो ये जो है आपका, आप एक तरीके से कह सकते हैं कि ये एक्टिव मीडियम है, है ना। एक्टिव मीडियम मतलब जिसमें आपका मटेरियल ऐड होगा, जहां पर आपकी वर्किंग होगी। तो यहां पर सबसे पहले यहां पर आपका हीलियम गैस भरी होती है, उसमें नियॉन के आयंस को आप मिलाते हैं, मतलब हीलियम की मात्रा अधिक होगी, नियॉन गैस की मात्रा कम होती है। अगर मैं रेशो की बात करूं तो कहीं-कहीं पर आपको टेन रेशो वन का मिल जाएगा बुक में लिखा हुआ, किसी बुक में आपको फाइव रेशो वन मिल जाएगा। तो इस रेशो में आपको ऐड करने होते हैं हीलियम और नियॉन के आयंस। जैसे हीलियम के अगर टेन आयंस हैं तो नियॉन गैस का एक ही आयन आपको वहां पर मिक्स करना होगा, या फिर अगर हीलियम के आपने पाँच आयन लिए हैं तो नियॉन का आपको एक आयन लेना होगा। कुछ इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट बुक्स में आपको ये रेशो देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो इस रेशो में आप यहाँ पर मिक्सर में ऐड करेंगे हीलियम और नियॉन गैस, ठीक है। तो ये हो गया आपका एक्टिव मीडियम। इसके बाद अगर हम बात करें पावर सप्लाई, जिसमें आप पंपिंग कराते हैं, तो पावर सप्लाई के थ्रू जो पंपिंग आप प्रोवाइड कराएँगे वो होगी आपकी इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज टाइप पंपिंग, जो कि आप यहां पर देख रहे होंगे डिस्चार्ज ट्यूब। तो ये डिस्चार्ज ट्यूब क्या करेगी, जैसे ही, जैसे सिंपल आप बात करें बैटरी आप कनेक्ट करते हैं ना कहीं पर भी, तो बैटरी से इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं, है ना। तो वो इलेक्ट्रॉन्स क्या है, मूव कर रहे हैं, तो उनके पास एक स्पीड है, हाई स्पीड इलेक्ट्रॉन आप उनको कह सकते हैं। तो वैसे ही आपके यहाँ से इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, बैटरी से निकलते हैं और जो हीलियम और नियॉन के आयंस हैं उनसे जाकर टकराते हैं। और जब टकराएँगे तो ऑब्वियसली बात है, एक ऑब्जेक्ट रेस्ट में रखा हुआ है, दूसरा स्पीड से आया उससे टकराया, तो वो स्पीड से जो एटम आया, इलेक्ट्रॉन आया, वो अपनी एनर्जी ट्रांसफर कर देता है। सपोज एक बॉल आपने रखी हुई है, रेस्ट में रखी हुई है, दूसरी तरफ से आपने बॉल को किक किया और वो बॉल जो रेस्ट में रखी हुई थी उससे हिट करती है, तो वो जो रेस्ट में बॉल रखी हुई थी वो भी मूवमेंट में आ जाती है। दैट मीन्स जो मूविंग बॉल थी उसने अपनी एनर्जी कोलाइड करने के बाद, यानी कि टकराने के बाद उसको ट्रांसफर कर दी। तो वैसे ही आपका यहाँ पर होता है। अब मैं इस इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज पंपिंग जो होती है उसका थोड़ा सा कॉन्सेप्ट मैं आपको इधर बताना चाहूंगा। यहां पर अगर आप ध्यान से देखें तो सबसे पहले आपके इलेक्ट्रॉन्स कहां पर होते हैं, ज्यादा ग्राउंड स्टेट पर, जो कि हमारा E one energy level है। E वन एनर्जी लेवल पर रेस्ट में रखे हुए हैं। लेकिन जैसे ही आप इसको एक्सटर्नली सप्लाई देते हैं डिस्चार्ज ट्यूब के थ्रू, तो हाई स्पीड इलेक्ट्रॉन्स आएंगे वहां से और वो हाई स्पीड इलेक्ट्रॉन्स स्ट्राइक करेंगे किनके साथ, जो इलेक्ट्रॉन्स आपके रेस्ट में रखे हुए हैं। अब इनसे टकराने के बाद वो जो रेस्ट में रखे हुए थे वो इन हाई स्पीड इलेक्ट्रॉन्स से एनर्जी को क्या कर लेंगे, एब्जॉर्ब कर लेंगे। एब्जॉर्ब करने के बाद they will jump into the higher energy state, या फिर आप इसको बोलते हैं एक्साइटेड स्टेट। और आपको पता है कि एक्साइटेड स्टेट में कितने टाइम के लिए रुकते हैं, ten to the power minus eight second के लिए वहां पर स्टे करने वाले हैं। अब इतने इतने टाइम के बाद तुरंत ये कहां पर आना स्टार्ट हो जाएंगे, निचले वाले एनर्जी लेवल पर, जिसको हमने E2 नाम यहां पर दिया हुआ है। और E2 पर जैसे ही आएंगे तो आप इसको क्या नाम देते हैं, Metastable State, क्योंकि यहां पर जो स्टे करने का टाइम है या लिविंग टाइम है इलेक्ट्रॉन्स का, वो कितना होता है, ten to the power minus three second, यानी कि ten to the power minus three second तक ये यहां पर स्टे करेंगे। चूंकि ऊपर से जल्दी जल्दी नीचे आ रहे हैं, नीचे ज्यादा समय के लिए रुक रहे हैं, तो भीड़ जो इकट्ठा होगी वो कहां पर हो जाएगी, E2 एनर्जी लेवल पर, जिसे आप Metastable State बोलते हैं। तो यानी कि E2 और E1 के बीच में अब पॉपुलेशन का क्या हो गया है, इन्वर्जन हो गया है। तो यही आपका अचीव कराता है आपको लेजर एक्शन। तो इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज आई होप आपको समझ में आ गया होगा, जो यहाँ पर हमने पंपिंग यूज की है इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मेथड। ठीक, क्लियर हुआ। चलिए अब मैं आगे बात करता हूं यहाँ पर। तो दो चीजें हमने यहाँ पर देख ली। फर्स्ट वन एक्टिव मीडियम, जिसमें आप हीलियम नियॉन गैस के मिक्सचर को रखते हैं टेन रेशो वन या फाइव रेशो वन के रेशो में, फाइव आयंस हीलियम के और वन आयन आपका नियॉन का। वैसे ही टेन आयंस ले लीजिए हीलियम के या फिर वन आयन ले लीजिए नियॉन का। तो इस रेशो में आप मिक्सचर ऐड करते हैं। उसके बाद अगर हम आगे चलते हैं तो नेक्स्ट आता है पंपिंग। पंपिंग में आप यूज करते हैं इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज टाइप की पंपिंग, यानी कि यहां पर आप इलेक्ट्रॉन्स को जनरेट कराते हैं through the external battery supply, और वो इलेक्ट्रॉन्स क्योंकि मूवमेंट में होते हैं, उनके पास स्पीड होती है, वो रेस्ट में रखे हुए हीलियम नियॉन के आयन से स्ट्राइक करते हैं और अपनी एनर्जी ट्रांसफर कर देते हैं। उसके बाद आगे देखते हैं आप रेजोनेंट कैविटी को, क्योंकि यहाँ पर वेस्ट कुछ नहीं हो रहा है, हीट आपका सिस्टम नहीं हो रहा है इतना, तो आपके लिए आपको यहाँ पर कूलिंग सिस्टम की नीड नहीं होती है। आगे रेजोनेंट कैविटी, रेजोनेंट कैविटी का वही पर्पज है। एक तरफ आपका क्या होगा, फुल्ली पॉलिश्ड मिरर है, ये आप देख रहे होंगे यहाँ पर, ये आपका पार्सली सिल्वर्ड मिरर है, यानी कि पार्सली पॉलिश्ड मिरर है, और ये आपका फुल्ली पॉलिश्ड मिरर है। किधर, ये वाला है ना, ये वाला पोर्शन लेफ्ट साइड। तो ये आपका रेजोनेंट कैविटी का काम करता है। इसका काम केवल उतना ही है जैसे कि आपने रूबी लेजर में पढ़ा है, ये आपकी लाइट को एम्पलीफाई कराने का काम करता है। तो आपके हीलियम नियॉन आयंस इस तरीके से मूव करते हुए यहाँ पर दिखाई देते हैं और स्ट्राइक करके रेस्ट में से जो आपका यहाँ पर पॉलिश्ड है पोर्शन वहां से टकराकर फिर वापस होते हैं। चूंकि यहाँ पर फुल्ली पॉलिश्ड है तो यहाँ पर जितने भी टकराएंगे वो सब क्या हो जाएंगे, वो सब वापस हो जाएंगे। तो कुछ इस तरीके का आपका सिनेरियो यहाँ पर बनता है और एक छोटे से एरिया में बहुत ज़्यादा फोटोन्स जो हैं वो इकट्ठा हो जाते हैं और उनको निकलने के लिए एक छोटी जगह मिल रही है, जिससे कि वो एक ही डायरेक्शन में आगे बढ़ते हैं और एक आपको हाई इंटेंसिटी Laser beam देखने को मिल जाता है। क्लियर? तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा हीलियम नियॉन लेजर का कंस्ट्रक्शन। ठीक है, चलिए अब जो इसमें हमने पंपिंग यूज की है वो भी आपको डेफिनेटली क्लियर हो गई होगी कि इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज पंपिंग किस तरीके से काम करती है। अब हम बात कर लेते हैं इसकी वर्किंग की। तो वर्किंग के लिए हम नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं। नेक्स्ट में अगर हम वर्किंग की बात करें यहाँ पर, चूंकि आपको यहाँ पर मैंने बताया कि यहाँ पर मिक्सर है किसका, हीलियम नियॉन गैस का। तो हीलियम के जो एटम्स होते हैं बच्चों, हीलियम्स के जो एटम हैं उनको एक्साइटेड एनर्जी स्टेट तक पहुँचने के लिए कितनी एनर्जी की नीड होती है? 20.61 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, यानी कि 20.61 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की नीड होगी। जबकि नियॉन आयन जो आपने मिलाए हैं उनको जरूरत होती है 20.66 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की। ठीक, तो जब आप इसको बाहर से सप्लाई दे रहे हैं, यानी कि इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज पंपिंग के थ्रू आप इसको सप्लाई प्रोवाइड करा रहे हैं, तो वहाँ पर होगा क्या कि हीलियम और नियॉन के आयंस जो इलेक्ट्रॉन डिस्चार्ज होकर आ रहे हैं उनके कोलिजन से 20.61 इलेक्ट्रॉन वोल्ट तो अचीव कर लेंगे। ठीक है, अब दोनों के बीच में कितना डिफरेंस है? 0.05 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का डिफरेंस है। तो ये जो डिफरेंस है, यानी कि आपने मिक्स क्या किया है बेटा, नियॉन के आयंस। तो ये जो नियॉन के आयंस हैं ये ही एक तरीके से क्या है, ट्रिगरिंग का काम करेंगे, वर्किंग का काम करेंगे। जैसे कि वहाँ पर हमने क्रोमियम आयंस ऐड किए थे, वो एल्यूमिनियम के आयंस को रिप्लेस कर रहे थे, वैसे ही यहाँ पर हीलियम की जगह पर नियॉन आयंस जो हैं वो एक तरीके से ट्रिगरिंग का काम करेंगे, है ना। तो इनको 0.05 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी की और जरूरत होगी। तो जैसे ही ये मूवमेंट में आएँगे तो बच्चों ये दोनों भी आपस में टकराएँगे। तो जब ये आपस में टकराएँगे हीलियम और नियॉन के आयंस, तो इसमें हीलियम से नियॉन एब्जॉर्ब कर लेगा 0.05 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी और कंज्यूम करने के बाद ये अपने एक्साइटेड स्टेट पर पहुँच जाएगा। आई होप आप समझ गए होंगे। जैसा कि आप डायग्राम में देख रहे होंगे, एक तरफ हीलियम एटम्स है, एक तरफ नियॉन एटम्स है। ग्राउंड स्टेट पर zero electron volt energy level दिख रहा होगा। जब इनसे इलेक्ट्रॉन टकराए इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज ट्यूब के थ्रू जो जनरेट किए हैं, तो इसने अचीव कर लिया 20.61 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ऐसे ही 20.6 electron volt, six one electron volt neon atoms ने अचीव किया। लेकिन क्योंकि नियॉन एटम्स को वर्किंग में आने के लिए 20.66 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की नीड है, तो जब ये कोलाइड करेंगे हीलियम एटम्स किससे, नियॉन एटम से, क्योंकि हीलियम एटम्स ज्यादा हैं, नियॉन एटम्स की मात्रा कम है, तो जब ये इनसे कोलाइड करेंगे तो 0.05 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का जो डिफरेंस है वो क्या कर लेंगे, यहाँ से कंज्यूम कर लेंगे, एब्जॉर्ब कर लेंगे। ठीक है, then they come to the excited stage zero point, sorry, twenty point six six electron volt. अब यहाँ से स्टार्ट होगा आपका एनर्जी का लॉस होना। अब आप जैसे ही यहाँ पर देख रहे होंगे तो जब 20.66 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से 18.70 इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर आपके एटम या इलेक्ट्रॉन पहुँचते हैं तो वहाँ पर आपको लेजर ट्रांजिशन देखने को मिल जाता है और वो आपका लेजर ट्रांजिशन होगा 6300 28 एंगस्ट्रॉम का ये आपका Laser beam रहेगा, ठीक है। जब और एनर्जी लेवल लॉस होता है और नीचे के और एनर्जी लेवल पर ये पहुँचते हैं तो वहाँ पर कहीं-कहीं पर आपको स्पॉन्टेनियस ट्रांजिशन देखने को मिल जाता है, जो कि डायरेक्शनल नहीं होते हैं फोटॉन्स के जनरेशन। और लास्ट में जब ग्राउंड स्टेट पर जाता है तो वहाँ पर वो रेडिएशन लेस ट्रांजिशन होता है। और इसको अच्छे से समझने के लिए मैं आपको इसका एनर्जी डायग्राम बनाकर दिखाता हूँ, स्टेप बाय स्टेप आपको क्लियर हो जाएगा। देखिए मैं यहाँ पर ले लेता हूँ, ठीक है। ये सबसे पहले मैंने हीलियम आयंस के लिए बना लिया है ग्राउंड स्टेट, और ये नियॉन आयंस के लिए मैंने ग्राउंड स्टेट बना लिया है। Is that clear? ठीक है, ये मैं लिख देता हूँ यहाँ पर कि यहाँ पर है आपका हीलियम और यहाँ पर है आपका बेटा नियॉन, ठीक है। दोनों का ग्राउंड स्टेट बन गया। अब दोनों की एक्साइटेड स्टेट बना लेता हूं। ये हो गई excited state for the helium. एक सेकेंड, यहां पर ऐसे बनाता हूं, ठीक है। और इसकी बना लेते हैं थोड़ा सा ऊपर नियॉन आयंस की, ठीक है। अब जब हमने बेटा इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज से इनको एनर्जी प्रोवाइड कराते हैं तो यहां पर जो एटम्स थे और यहां पर जो एटम्स थे, है ना, ठीक है, वो एक्साइट होकर कहां पर पहुँच जाएँगे, यहां पर पहुँच जाएँगे, ठीक है। और जो आपका नियॉन आयंस थे वो भी इतनी ही एनर्जी एब्जॉर्ब कर लेंगे, और ये एनर्जी लेवल जो है आपका, ये है आपका 20.61 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, यानी कि 20.61 इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर हीलियम आयंस भी पहुँच गए, आपके नियॉन आयंस भी पहुँच गए, है ना। तो ये जो मैं एक और यहाँ पर एनर्जी का एक छोटा सा लेवल आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, ठीक है, जिससे कि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। डायग्राम तो आप इस तरीके से ही बना कर आएँगे एग्जाम में, है ना, लेकिन आपको और अच्छे से एक्सप्लेन करने के लिए मैं क्या करता हूँ यहाँ पर, ये तो आपके पहुँच गए यहाँ पर हीलियम आयंस, ठीक है, एनर्जी को एब्जॉर्ब करने के बाद, ठीक। अब जब एनर्जी एब्जॉर्ब की, ऐसे ही आपके नियॉन आयंस यहाँ पर पहुँचे हैं, ठीक है, ये नियॉन आयंस पहुँच गए बेटा। लेकिन नियॉन आयंस को एक्साइटेड स्टेट तक पहुँचने के लिए जो एनर्जी की नीड होगी वो होगी 20.66 इलेक्ट्रॉन वोल्ट बच्चों। तो ये 20.66 इलेक्ट्रॉन वोल्ट में जो 0.05 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का जो क्या है सेपरेशन है, डिफरेंस है दोनों के बीच में, ये कहां से मिलेगा? ये मिलेगा जब ये हीलियम आयंस इन नियॉन आयन से क्या करेंगे, कोलाइड करेंगे, जब ये इनसे कोलाइड करेंगे देन ये जो नियॉन आयंस हैं ये एब्जॉर्ब कर लेंगे 0.05 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी, ठीक है। ये क्या हो रहा है, यहाँ पर कोलिजन आपको देखने को मिल जाएगा, क्योंकि जो हीलियम के आयंस हैं उनकी जो वैल्यू है या उनकी जो काउंटिंग है वो ज्यादा है, ठीक। और ये जब इसको एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेंगे तो ये अब अपने एक्साइटेड स्टेट पर पहुँच जाएँगे यहाँ पर, ठीक है। इज दैट क्लियर? यहाँ पर आई होप आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब यहाँ पर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो काफी मात्रा में इकट्ठा होने स्टार्ट हो गए, ठीक। अब जब ये लोअर एनर्जी लेवल पर आएँगे, जो कि आपका किस एनर्जी लेवल पर है, 18.70 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, यानी कि यहाँ पर 18.70 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी लेवल पर जब ये पहुँचते हैं तो यहाँ पर जो ट्रांजिशन होगी, एक सेकेंड, यानी कि यहाँ पर जब ये नीचे आ रहे हैं ऐसे, तो ये आपको क्या देंगे, Laser beam देंगे, ठीक है। यहां से आपको मिलेगी Laser beam हाई इंटेंसिटी के साथ फोटॉन्स का जनरेशन आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएगा। और ये लगभग आपका 6328 एंगस्ट्रॉम की वेवलेंथ की लाइट यहाँ पर एमिट होती हुई आपको दिखाई देती है। फिर नेक्स्ट अगर इससे लोअर एनर्जी लेवल देखें हमने, सपोज कोई एनर्जी लेवल यहाँ पर है, है ना, तो इस पर जब आपके एटम्स पहुँचते हैं, यानी कि यहाँ से भाई एनर्जी को वो क्या करेंगे, एक सेकेंड, यहाँ पर पहुँचे तो यहाँ पर पहुँचने के बाद फिर ये अपनी एनर्जी क्या करेंगे, लॉस करना स्टार्ट करेंगे, और लॉस करके कहाँ पर जाएँगे, लोअर एनर्जी स्टेट पर। तो जब ये लोअर एनर्जी स्टेट पर पहुँचेंगे, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको कभी-कभी spontaneous emission देखने को मिल जाता है, ठीक है। मैं लिख देता हूं यहाँ पर, ये होगा spontaneous emission, ठीक है। यहाँ पर आपको ये spontaneous emission देखने को मिल जाता है। अब जब ये एटम कहाँ पर आ गए आपके, यहाँ पर, है ना, इस एनर्जी लेवल पर। अब जब ये इस एनर्जी लेवल से, एक सेकेंड, इस एनर्जी लेवल से कहाँ पर जाएँगे, ग्राउंड स्टेट पर, क्योंकि सबसे लोअर एनर्जी लेवल क्या है, ग्राउंड स्टेट। तो जब ये ग्राउंड स्टेट पर पहुँचे बच्चों, तो ये आपका कहलाएगा रेडिएशन लेस ट्रांजिशन, या फिर आप इसको बोल देते हैं रैपिड डीके, जैसे कि हमने स्टार्टिंग में rubylaser में भी इसको कॉन्सेप्ट को पढ़ा था, ठीक है। ये हो जाएगा आपका रैपिड डीके। मैं यहां पर लिख देता हूं रैपिड डीके। क्लियर? तो आई होप आप पूरी वर्किंग बहुत आसानी से इजी लैंग्वेज में समझ चुके होंगे इस डायग्राम की हेल्प से। क्लियर है? तो आई होप आपको हीलियम नियॉन लेजर की कंस्ट्रक्शन, उसकी वर्किंग बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। अगर अब भी आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो भी आप कमेंट बॉक्स में सजेशन अपना जरूर दें। साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने कलीग्स के साथ इस वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि सभी बच्चे इस मिनी कैप्सूल सीरीज का लाभ उठा सकें। डिटेल वीडियो के लिए विद थ्योरी आप हमारे प्लेलिस्ट में जाइए, वहां पर यूनिट नंबर 4 की आप प्लेलिस्ट को ओपन करेंगे तो वहां पर आपको लेजर की डिटेल वीडियो देखने को मिल जाएगी विद थ्योरी। यहां पर हम केवल केवल एक्सप्लेन कर रहे हैं, वहां पर आपको थ्योरेटिकल फॉर्म में भी देखने को मिल जाएगा। तो जहां से भी आपको लाभ मिले वही वीडियो आप यहां पर देखिए। चाहे मिनी कैप्सूल का लाभ लेना चाहते हैं तो यहां से वीडियो को देखिए, डिटेल में टॉपिक को पढ़ना चाहते हैं तो वहां पर आप देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए अब मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ। तब तक कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में आप बेहिचक कमेंट कर दीजिए। और हैंड रिटन नोट्स के लिए भी मैं बता देता हूं, अगर आप अपने हैंड रिटन नोट्स नहीं बनाना चाहते तो हमारे यूट्यूब चैनल के थ्रू आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे। उसके लिए आप हमारे हेल्पलाइन नंबर 8273708952 पर हमें कॉल या व्हाट्सएप के माध्यम से कांटेक्ट कर सकते हैं। डिटेल आपको वहां पर बता दी जाएगी। Is that clear? I hope आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। चलिए, थैंक यू।